Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम लोग अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक संगठन के बारे में जानेंगे, जो भी इम्पोर्टेंट आर्थिक संगठन है, ठीक है, उनके क्या-क्या कार्य होते हैं, कब उनका गठन हुआ था या फिर कहाँ पर उनका मुख्यालय है, यहीं से क्वेश्चंस बनते हैं, तो वो हम जान लेते हैं, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। पहला है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, कोष यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, IMF जिसको शॉर्ट में आप बोलते हो। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की अभिकल्पना जुलाई 1944 में संयुक्त राज्य ने संयुक्त राज्य के न्यू हैम्पशायर में संयुक्त राष्ट्र के ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में की गई थी। कब की गई थी? 1944 में। और यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि ब्रेटन वुड्स सम्मेलन में, ठीक है। इसकी औपचारिक स्थापना जो हुई थी, यानी कि ऑफिशियली इसको कब गठित किया गया था, तो 1945 में इसको गठित किया गया था। इसका जो हेडक्वार्टर है वो वॉशिंगटन डीसी, डीसी में है। भारत में 1900 भारत जो है इसका सदस्य बना था 1945 में, तो ये इम्पोर्टेंट है, इंडिया इसका सदस्य कब बना था, इस चीज़ को आप याद रखना। जब कोई देश अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का सदस्य नहीं बनता तब तक उसे विश्व बैंक की शाखा अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण एवं विकास बैंक यानी कि international bank for reconstructions and development यानी कि IBRD में सदस्यता नहीं मिलती है। क्या उसका पैमाना है, ये आप याद रखना। जब तक कोई देश IMF का मेंबर नहीं बनता है तब तक उसे इसकी मेंबरशिप नहीं मिलेगी। ओके, सो <clears throat> विशेष आहरण अधिकार यानी कि स्पेशल ड्राइंग राइट को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड द्वारा 1969 में अपने सदस्य देशों के लिए अंतर्राष्ट्रीय आरक्षित संपत्ति के रूप में बनाया गया था। इसको पत्र स्वर्ण या फिर पेपर गोल्ड की संज्ञा दी जाती है, ठीक है। SDR का मूल्य बास्केट ऑफ करेंसी में शामिल मुद्राओं के औसत भार के आधार पर किया जाता है। इस बास्केट में पांच देशों की मुद्राएं शामिल हैं। कौन से कौन से हैं वो पांच कंट्री? अमेरिकी डॉलर इसमें शामिल है, यूरोप का यूरो शामिल है एंड चीन की मुद्रा रोम्बि रोम्बिनी, जापानी येन एंड ब्रिटेन का पाउंड जो है इसमें शामिल है। चीन की मुद्रा को याद रखना भाई, बड़ी यूनिक है, ठीक है। तो ये पांच कंट्री की जो है इसमें मुद्राएं शामिल हैं। विश्व आर्थिक परिदृश्य रिपोर्ट व वैश्विक वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की जाती है? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा। काफ़ी सारी रिपोर्ट्स अलग अलग संस्थाओं के द्वारा जारी की जाती हैं। तो इसकी दो रिपोर्टों के नाम आप याद रखना, क्योंकि कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि यह रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की जाती है, इस तरीके से। सो नेक्स्ट है worldbank यानी कि विश्व बैंक, अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास bank, international bank for reconstructions and development और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना एक साथ 1944 में अमेरिका के न्यू हैम्पशायर में ब्रेटन वुड्स सम्मेलन के दौरान ही हुई थी। याद रहे, औपचारिक रूप से IMF की स्थापना 1945 में हुई थी, इस चीज़ को भूलना मत। ब्रेटन वुड्स सम्मेलन को आधिकारिक तौर पर संयुक्त राष्ट्र मौद्रिक और वित्तीय सम्मेलन के रूप में जाना जाता है। इसकी औपचारिक स्थापना 1945 में हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा, सॉरी, अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक को ही विश्व बैंक कहा जाता है। ठीक है, इसका जो हेडक्वार्टर है वो अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन डीसी में है। कई सारी संस्थाएँ ऐसी हैं जो कि सेम है कुछ कुछ उनके बारे में, तो वो चीज़ आप देख लेना, एक ही तरीके से याद कर लेना या फिर एक ही जगह उनको नोट कर लेना। डूइंग बिजनेस रिपोर्ट, विकास, विश्व विकास रिपोर्ट व वैश्विक आर्थिक संभावना रिपोर्ट विश्व बैंक समूह द्वारा ही जारी की जाती हैं। तो तीन रिपोर्ट इसके द्वारा जारी की जाती हैं, उनको आप अलग लिख लें। ओके, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर यही फैक्ट है कि इनके द्वारा कौन सी रिपोर्ट जारी की जाती हैं, मोस्टली अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो। नेक्स्ट है विश्व व्यापार संगठन, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन यानी कि डब्ल्यूटीओ। इसकी स्थापना 1995 में हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वह जिनेवा में है। ओके, डब्ल्यूटीओ जीएटीटी यानी कि general agreement of tariffs and trade का प्रतिस्थापित रूप है। जीएटीटी की जो स्थापना हुई थी वह 1948 में हुई थी। भारत डब्ल्यूटीओ का स्थापना की स्थापना के दौरान से ही इसका सदस्य है, मीन्स टू से 1995 से। ओके, नेक्स्ट है उरुग्वे दौर की वार्ता में आर्थर डंकल द्वारा जारी डंकल मसौदा के तहत जीएटीटी को डब्ल्यूटीओ में प्रतिस्थापित किया गया। डंकल मसौदा बौद्धिक संपत्ति के अधिकार से संबंधित है। ये जो मसौदा है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार इसके बारे में पूछा जाता है कि किससे संबंधित है, वो आपको चार ऑप्शंस दे देगा नीचे चार स्टेटमेंट के रूप में, और आपको वहाँ पर करेक्ट करना होगा कि कौन सा करेक्ट ऑप्शन है। Okay, trade related investment measure investment measure terms WTO का एक महत्वपूर्ण समझौता है जो प्रतिबंध और शर्तों से संबंधित है जो कोई देश अपने देश में विदेशी विनियोगों के संबंध में लगाता है। विश्व आर्थिक मंच यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की बात करते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये संगठन भी। इसकी स्थापना जर्मनी के क्लाउड श्वाब द्वारा 1971 में यूरोपीय प्रबंधन फोरम के द्वारा की गई थी। उन्नीस सौ सतासी में इस संस्था का नाम विश्व आर्थिक मंच रखा गया था 1987 में। इसका हेडक्वार्टर जिनेवा में है। प्रतिष्ठित क्रिस्टल पुरस्कार जो है वह विश्व आर्थिक मंच द्वारा ही दिया जाता है। यह काफ़ी महत्वपूर्ण पुरस्कार है। एक चीज़ ये है, जैसा कि मैं हमेशा आप लोगों को बताती हूँ, जिन जिन संस्थाओं की स्थापना एक ही सन में हुई है उनको एक जगह नोट कर लें, जिन जिन का मुख्यालय एक ही जगह पर है उनको एक जगह नोट कर लें। इस तरीके से इंडेक्स काफ़ी जल्दी याद हो जाती हैं। बात करते हैं ब्रिक्स की, जो कि एक महत्वपूर्ण संस्था है। ब्रिक्स की संगठन है, सॉरी, ब्रिक्स की चर्चा वर्ष 2001 में गोल्डमैन स्केच एक आ, के अर्थशास्त्री जिम ओ नील द्वारा ब्राज़ील, रूस, भारत और चीन की अर्थव्यवस्थाओं के विकास के लिए विकास की संभावनाओं पर एक रिपोर्ट के रूप में की गई थी। पहला ब्रिक्स शिखर सम्मेलन कब हुआ था? 2009 में रूस के येकतेरिनबर्ग में हुआ था। दिसंबर 2010 में दक्षिण अफ्रीका को ब्रिक में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया और इसे ब्रिक्स कहा जाने लगा। मार्च 2011 में दक्षिण अफ्रीका ने पहली बार चीन के साथ चीन के साधना में तीसरे ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में भाग लिया था। याद करने वाले पॉइंट इसमें क्या है ये बता देती हूँ। यानी कि सबसे पहले तो इसकी स्थापना कब हुई थी, ठीक है, कौन कौन से देश इसमें शामिल हैं। सबसे पहले ये ब्रिक था, यानी कि B R I C means to say B for Brazil, R for Russia, I for India, C for China, ठीक है। उसके बाद 2009 में इसमें 2010 में इसमें दक्षिण अफ्रीका जोड़ा गया, तो इसमें एस जोड़ दिया गया, मीन्स टू से साउथ अफ्रीका, ठीक है। अब यहाँ पॉइंट ये आता है कि साउथ अफ्रीका की पहली बैठक कब हुई थी, ठीक है, और वो ब्रिक्स का कौन सा शिखर सम्मेलन था, तो वो थर्ड माना जाएगा। अब ब्रिक्स का वो पहला नहीं माना जाएगा क्योंकि उसके पहले से जो सम्मेलन चलते आ रहे थे वो भी उसमें काउंट होंगे, क्योंकि वह पहले से एक संगठन है, एक अलग कंट्री को उसमें जोड़ दिया गया, तो इससे उसके संगठन के जो भी समिट होते थे उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना जुलाई 2015 में ब्रिक्स समूह के देशों द्वारा की गई थी। इसका जो मुख्यालय है वह चीन के शंघाई में है। 2015 में याद रहे न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना की थी। बात करते हैं अगर आसियान की। आसियान का पूरा नाम association of South East Asian Nations है। 1967 में आसियान घोषणा पत्र, जिसको बैंकॉक घोषणा घोषणा भी कहा जाता है, पर संस्थापक राष्ट्रों द्वारा हस्ताक्षर करने के साथ आसियान की स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय इंडोनेशिया के जकार्ता में है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। इसमें कौन से कौन से कंट्री हैं, ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और यहाँ से क्वेश्चन बनता भी है। जी ट्वेंटी के और आसियान के और सार्क के, ये तीनों के पूछे जाते हैं कि कौन से कौन से देश इसमें शामिल हैं, याद रखने हैं आपको ये। Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, Brunei, Vietnam, Laos, Myanmar व कंबोडिया, ये टेन कंट्रीज़ हैं इसमें, इनके नाम आप लोग को याद रखने हैं। One two three four five six seven eight nine ten, okay ठीक है। दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन मीन्स टू से दक्षेस की अगर हम बात करते हैं तो दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन South Asian Association for Regional Cooperation, जिसको सार्क कहा जाता है, जिसके बारे में भी मैंने आपसे बताया था, इसकी स्थापना एट्थ दिसंबर 1985 को ढाका मीन्स टू से बांग्लादेश में हुई थी। इसका मुख्यालय जो है वह काठमांडू में है। ठीक है, स्थापना हुई थी 1985 में। भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, मालदीव, अफगानिस्तान और श्रीलंका इसमें शामिल हैं। एक बार फिर से याद कर लेना अच्छे तरीके से कौन से कौन से कंट्रीज़ में शामिल हैं। इन्हें याद करने में थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है, बट याद करने पड़ेंगे क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से कई बार बन चुका है। शंघाई सहयोग संगठन, जिसको एससीओ शॉर्ट में बोला जाता है, एससीओ एक स्थायी अंतर सरकारी अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। इसकी स्थापना हुई थी फिफ्टींथ ऑफ जून 2001 में आ, इसकी स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय जो है वह चीन के बीजिंग में है। ओके, जून 2017 को कजाकिस्तान के अस्ताना में भारत एवं पाकिस्तान को शंघाई सहयोग संगठन यानी कि एससीओ के पूर्ण सदस्य का दर्जा प्रदान किया गया था। ये इम्पोर्टेंट फैक्ट है, इसको याद रखना, ठीक है, कि पूर्ण सदस्य का दर्जा कब दिया गया था, ठीक है। खाद्य एवं कृषि संगठन की अगर हम बात करते हैं तो संयुक्त राष्ट्र संघ तंत्र की यह सबसे बड़ी विशेषज्ञता प्राप्त एजेंसियों में से एक है, जिसकी स्थापना 1945 में कृषि उत्पादकता और ग्रामीण आबादी के जीवन निर्वाह की स्थिति में सुधार करते हुए पोषण तथा जीवन स्तर को उन्नत बनाने के उद्देश्य के साथ की गई थी। ठीक है, कब की गई थी? 1945 में, और उसका लक्ष्य क्या था, क्या उसका उद्देश्य था, ये आपको याद रखना है। खाद्य और कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? रोम मीन्स टू से इटली में। ओके, वित्तीय कार्रवाई कार्यबल की अगर हम बात करते हैं यानी कि financial action task force FATF जिसको बोला जाता है, और पिछले कई दिनों में ये काफ़ी चर्चा में भी रहा है। ठीक है, इसकी स्थापना हुई थी 1989 में। एक 1989 में इसकी स्थापना एक अंतर सरकारी निकाय के रूप में की गई थी। भारत FATF का सदस्य 2010 से है।
एफएटीएफ का उद्देश्य मनी लॉन्ड्रिंग, आतंकवादी वित्त पोषण जैसे खतरों से निपटना और अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय प्रणाली की अखंडता के लिए अन्य कानूनी विनियामक और परिचालन उपायों के प्रभावी कार्यान्वयन को बढ़ावा देना है। अगर कोई भी कंट्री आतंकवाद को बढ़ावा देने के लिए या फिर उसका आ, मतलब फाइनेंशियली उसकी हेल्प कर रही है इन सब चीज़ों में, तो उनको मतलब उनके लिए ये सारी चीज़ें निपटाने के लिए मतलब वो इन, ले वो जो इंडेक्स जारी करता है, या फिर उसमें अभी पाकिस्तान का मैटर हुआ था ना कि पाकिस्तान को उस लिस्ट में रखा था, ये काफ़ी सारी लिस्ट जारी करता है। इसके लिए अलग से एक टॉपिक लेकर आऊँगी, grey list, black list, whatever, ठीक है। तो हाँ, यहाँ पर ये दे दिया है हमने, किसी भी देश का एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में शामिल होने का अर्थ होता है कि वह देश आतंकवादी फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग पर अंकुश लगाने में विफल रहा है, ठीक है। किसी भी देश का एफ ए टी एफ की ब्लैक लिस्ट में शामिल होने का अर्थ होता है कि उस देश को अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थाओं द्वारा वित्तीय सहायता मिलनी बंद हो जाएगी। ओके, अब हम बात करते हैं एशियाई विकास बैंक की। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एशियन डेवलपमेंट बैंक यानी कि एडीबी एक क्षेत्रीय विकास बैंक है जिसकी स्थापना हुई थी नाइनटीन दिसंबर 1966 में। एडीबी का जो हेडक्वार्टर है वो मनीला में है, मीन्स टू से फिलीपींस में। इसका उद्देश्य एशिया में सामाजिक और आर्थिक विकास को बढ़ावा देना है। एडीबी विकासशील देशों की उन परियोजनाओं को समर्थन प्रदान करता है जो सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्र के सहयोग के माध्यम से आर्थिक विकास की दिशा में कार्य करती हैं। एशियाई विकास बैंक द्वारा एशियाई विकास आउटलुक नाम से एक रिपोर्ट प्रस्तुत की जाती है। मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्ट है ये। और इसके द्वारा किस किस की किन क्षेत्रों में हेल्प की जाती है वो भी यहाँ पर आपको याद रखना है। क्लियर? ठीक है, तो ये सारे ही संस्थान जो थे वो इसमें कंप्लीट हो चुके हैं। Okay, thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।